फसल तो बहुत है, परंतु मजदूर थोड़े हैं, इसलिए फसल के स्वामी से विनती करो कि वह अपनी फसल काटने के लिए मजदूरों को भेजें। संत लूकस का सुसमाचार अध्याय दस, पद संख्या दो। आप सबको जय यीशु। आज माता कलीसिया दो महान संत धर्माचार्य संत तिमोथी और तीतुस का स्मृति दिवस मनाते हैं। संत पौलुस आज का पहले पाठ में जो तिमोथी को लिखते हैं, उनके दृढ़ विश्वास और आदर्शमय जीवन को प्रशंसा करते हैं, क्योंकि जिस प्रकार संत पौलुस को प्रभु ने चुना था सुसमाचार को फैलाने के लिए, उसी प्रकार संत पौलुस तिमोथी को प्रोत्साहन देते हैं। वह कहते हैं, तुम ना तो हमारे प्रभु का साक्ष्य देने में लज्जा का अनुभव करो, ना मुझसे जो उनके लिए बंदी हूं, लेकिन प्रभु ईश्वर पर भरोसा रखते हुए उनके सुसमाचार के लिए कष्ट सहते हुए उसका दूसरों में फैलाते हुए आगे बढ़ो। यानी एक प्रोत्साहन भरित पत्र तिमोथी को वो लिखते हैं। और ये दोनों, ये दोनों एक महान धर्माचार्य थे। अपने जीवन, ये विश्वास भरा जीवन के द्वारा उन्होंने प्रभु को दूसरों में पहुंचाया। वो ये विकट परिस्थिति में भी प्रभु को उन्होंने त्यागा नहीं। इसलिए प्रभु आज का सुसमाचार में देखिएगा, वह कहते हैं, जाओ, मैं तुम्हें बेड़ियों के बीच भेड़ों की तरह भेजता हूं और साथ में कुछ नहीं लेके जाना। सबसे पहले जब प्रवेश करते हो आप कहो, इस घर में शांति। यदि वो आप उस शांति का योग्य है उसको पाएंगे, नहीं तो उस शांति आपके पास लौट आएगा। ख्रिस्त मेरे प्यारे भाई और बहनों, प्रभु आज सटीक रूप से कहते हैं, मेरा अनुस-, प्रभु का अनुसरण करते हुए मेरा जीवन किस प्रकार का होना है। सबसे पहले मुझे प्रभु को अनुभव करना है।
मुझे कर्मठ मजदूर के समान उस सुसमाचार को फैलाना है मेरे जीवन के द्वारा, शब्दों से नहीं, मेरे जीवन के द्वारा सत्य पर जीवन बिताते हुए, प्रार्थनामय जीवन को अनुभव करते हुए किसी भी कठिन परिस्थितियों को या विपरीत परिस्थितियों को भी पार करते हुए प्रभु मर प्रभु पर विश्वास करते हुए जीवन बिताने के लिए आज प्रभु यीशु स्वयं सुसमाचार के द्वारा और संत पौलुस तिमथी के लिखे हुए पत्र के द्वारा हम सबको आह्वान करते हैं। आइए आज जब इन दोनों महान संतों का स्मृति दिवस मनाते हैं, जैसे उन्होंने अपना जीवन प्रभु के लिए न्यौछावर किया था, मैं अपना पारिवारिक जीवन, हमारे धार्मिक जीवन और अन्य जीवन के द्वारा जब समाज में रहते हैं, समाज के लोगों से मिलते हैं, उस प्रभु के जीवन को अनुभव करते हुए उसको बांटने के लिए कोशिश करें, ताकि प्रभु मेरे द्वारा, मेरे अच्छाई के द्वारा, मेरे सत्य के जीवन के द्वारा, मेरे विश्वास में जीवन के द्वारा दूसरों को अपने शांति, कृपा और आशीष प्रदान करे। आमीन।